भुपाल लोगसभा सीट पर बीजेपी ने प्रग्या सिंग ठाकुर को मैदान में उतारा तो उसका जवाब देने के लिए दिगविजे सिंग के समर्थन में साधू संतो की जमात उतराई है साधू संतो का नेत्रित्व कर रहे कंप्यूटर बाबा ने न्यू सैफिया कॉलेज में हट्योग का आयोजन किया और दिगविजे सिंग के जीत के लिए विशेश पूजा हवन किया दिगविजे सिंग अपनी पतनी के साथ इस विशेश पूजा में शामिल हुए संतों का तप तीन दिन चलेगा साथ, आठ और नौ माई को कंप्यूटर बाबा दिगविजे सिंग के समर्थन में तप करेंगे उनके साथ 7000 से ज्यादा साधू संध धुनी रमाएंगे और रोट्शो करेंगे कंप्यूटर बाबा ने कहा कि भाजपा सरकार धर्म विरोधी है जबकि दिगविजे सिंग को नर्मदा की सेवा करने वाला बताया संत समाज का कहना है कि साधू कभी किसी को श्राप नहीं देते हैं संत समाज इस बार पूरी निष्ठा के साथ दिगविजे सिंग के साथ है और उन्हें जरूर जीत मिलेगी वही महराश्र के पूर्व डिप्टी सीम और राश्रवादी कॉंग्रिस पार्टी के नेता चगन भुजबल ने दिगविजे सिंग की तारीफ की उन्होंने दिगविजे सिंग को सुल्जा हुआ और इमानदा राजनीता बताया चटे चरण में मध्यप्रदेश की नौ सीटो पर मद्दान होना है इस चरण में भुपाल में भी वोटिंग होगी भुपाल लोकसभासी देश की हाई प्रोफाइल सीटों में शामिल है यहां मध्यप्रदेश के दो बार मुख्यमंत्री रह चुके कॉंग्रिस के दिगविजे सिंग का बीजेपी उमीदवार साधी प्रग्या सिंग ठाकुर से सीधा मुकाबला है भुपाल से कॉशिर किशोर चतरवेदी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट स्वराज एक्स्प्रेस प्रुपाल से सिंग्रेस